ओम नमः शिवाय। आज मैं Alia Bhatt जी की कुंडली लेके आया हूँ। Alia Bhatt जी का जन्म 15 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ। Alia Bhatt जी Film अभिनेत्री हैं और देखिए इनकी जो लगन कुंडली है वो कुंभ लगन की कुंडली है। कुंभ राशि के स्वामी शनि अपने ही घर में बैठे हैं, बुध बैठे हुए हैं। शनि घर में अच्छा प्रभाव करेंगे, व्यक्तित्व अच्छा बनेगा। और जब भी कुंभ लगन में जो है व्यक्ति कुंभ लगन का होता है तो वो Film क्षेत्र में जाता है और यदि शनि की दृष्टि पड़ जाए लगन में या शनि वहाँ बैठे हो जाएं तो वो Film क्षेत्र में काफ़ी अच्छा काम करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे लग्नेश अपने ही घर में बैठे हैं, तो ये इनका जो है इनको जो Film क्षेत्र के लिए काफ़ी अच्छा है और ये इनका व्यक्तित्व भी काफ़ी अच्छा बन रहा है। दूसरी चीज़ यदि हम बात करते हैं इनके धन की, कुटुंब की, परिवार की, तो देखिए सूर्य और शुक्र बैठे हुए हैं। यहाँ पे शुक्र जो है उच्च के हैं और यहाँ पे देखिए गुरु की अपने घर में दृष्टि पड़ रही है, तो यहाँ पे गुरु के प्रभाव के कारण ये भाव जो है धन का, कुटुंब का, परिवार का, ये भाव काफ़ी अच्छा है। इस कारण इनका जो है ये जो है धन का, कुटुंब का, परिवार का काफ़ी अच्छा हो जाता है, गुरु की दृष्टि पड़ रही है इस कारण। और राहु की भी दृष्टि पड़ रही है, हालांकि राहु शुक्र राहु की उतनी अच्छा प्रभाव करेगी। तो ये जो है इनका धन का भाव काफ़ी स्ट्रांग है। अब हम पराक्रम की बात करते हैं तो देखिए पराक्रम मेष राशि है, मेष राशि के स्वामी मंगल, ये जो है मंगल जो है विद्या भाव में बैठे हुए हैं और विद्या से इनको जो है पराक्रम भी इनको हो रहा है। हालांकि शनि की तीसरी दृष्टि पड़ रही है, मंगल घर में उतना अच्छा प्रभाव नहीं करेगी। संगल शनि की तीसरी दृष्टि के कारण इनका पराक्रम जो है उतना मतलब जो है पराक्रम तो रहेगा, लेकिन शनि की दृष्टि के कारण ये जो इनका का पराक्रम तेज रहेगा। और अब हम बात करते हैं इनके चतुर्थ भाव की, जो कि सुख सुविधा भूमि वाहन मकान का है। केतु यहाँ नीच के बैठे हुए हैं, लेकिन देखिए वृषभ राशि में जो है कि स्वामी शुक्र यहाँ उच्च के बैठ गए हैं, केतु का नीच भंग राजयोग हो गया। तो केतु का नीच भंग राजयोग होने से के कारण इनको सुख सुविधा भूमि वाहन मकान की काफ़ी प्राप्ति हो जाती है। तो यहाँ पे जो है सुख सुविधा भूमि वाहन मकान का काफ़ी जो है स्ट्रांग है, और क्योंकि यहाँ पे केतु का नीच भंग राजयोग हो रहा है, राहु चंद्रमा की दृष्टि पड़ रही है, उसका प्रभाव तो है ही है। साथ साथ देखिए गुरु की नौवीं दृष्टि पड़ रही है, तो गुरु की नौवीं दृष्टि जो पड़ रही है ये भी इनके जो है सुख सुविधा भूमि वाहन मकान के लिए काफी अच्छा है। अब हम विद्या भाव की बात करते हैं। विद्या भाव में मंगल बैठे हुए हैं और इसके स्वामी जो देह बुध जो है लगन भाव में बैठे हैं। व्यक्तित्व से इनको जो है ज्ञान की प्राप्ति हो रही है और जो है मंगल के कारण भी प्राप्ति हो रही है, अच्छा इनको जो है ज्ञान मिल रहा है। से आ, इसमें अब हम इनके जो है बात करते हैं इनके रोग ऋण शत्रु की। तो यहाँ पे देखिए कर्क राशि, कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा कर्म भाव बैठे हैं, कर्म से इनके रोग ऋण शत्रु भी बन रहे हैं। और यहाँ पे देखिए ये क्या हो रहा है कि इसमें राहु की दृष्टि पड़ रही है नौवीं, तो राहु की दृष्टि चंद्रमा के घर में अच्छा प्रभाव नहीं करेगी, इनके रोग ऋण शत्रु बनेंगे, राहु से प्रभावित रहेंगे। तो ये जब भी राहु का समय आएगा तब तक इनको केयर करने की यहाँ पे जरूरत रहेगी। आ, अब हम बात करते हैं इनके जो है व्यवसाय भाव की और मैरिज भाव की। तो यहाँ पे देखिए सिंह राशि है, सिंह राशि के स्वामी सूर्य ये कुटुंब परिवार धन के भाव में बैठे हैं, तो इनके परिवार से इनका जो है व्यवसाय भी अच्छा रहेगा और जो है मैरिज लाइफ भी अच्छी जाएगी। और साथ साथ देखिए शनि और बुध की दृष्टि पड़ रही है, वो तो उसका प्रभाव रहेगा ही। शनि बुध की दृष्टि भी जो है सूर्य घर में, हालांकि शनि की दृष्टि जो है सूर्य घर में अच्छा प्रभाव नहीं करेगी। अब हम बात करते हैं इनके अष्टम भाव की, जो कि आयु का, मृत्यु का, शोध का, एनालिसिस का होता है। यहाँ पे देखिए इस भाव के स्वामी बुध हैं, बुध लगन में भी बैठे हैं, व्यक्तित्व से ये जो है इनका जो है ये भाव अच्छा हो रहा है, व्यक्तित्व से ये भाव अच्छा हो रहा है, रिसर्च एनालिसिस की अच्छा है। यहाँ पर देखिए गुरु बैठे हुए हैं और गुरु जहाँ बैठते हैं उस भाव को कमजोर करते हैं तो आयु कम करते हैं, लेकिन यहाँ पे गुरु वर्गोत्तम हो गए हैं। तो गुरु यदि वर्गोत्तम है तो ये उच्च के ग्रह से अच्छा फल देंगे। तो यहाँ पे गुरु जो है उच्च के घर से अच्छा फल दे रहे हैं, तो गुरु, गुरु का जो नेचर यहाँ चेंज हो जाएगा। यहाँ पे इनको जो है गुरु इनको जो है ये आयु और शोध एनालिसिस के लिए अच्छा करेंगे। और साथ साथ सूर्य और शुक्र की दृष्टि पड़ रही है, तो सूर्य और शुक्र की दृष्टि के कारण भी ये भाव काफ़ी अच्छा है। और देखिए केतु की पांचवी दृष्टि पड़ रही है, वो इस कारण भी अच्छा है, और मंगल की भी दृष्टि पड़ रही है। तो इसमें जो है बुध के घर में शुक्र का काफ़ी अच्छा प्रभाव रहेगा और बाकी ग्रहों का भी प्रभाव रहेगा, तो इस कारण जो है ये भाव रिसर्च एनालिसिस के लिए और जो है शोध अध्यात्म के लिए काफ़ी अच्छा है। अब हम बात करते हैं इनके भाग्य भाव की। तो भाग्य भाव में देखिए तुला राशि है और तुला राशि के स्वामी शुक्र ये देखिए धन भाव में बैठे हुए भी उच्च के हैं, तो यहाँ पे परिवार से कुटुंब से इनका भाग्य काफ़ी साथ देगा और धन से भी इनका काफ़ी भाग्य जो है साथ देगा। अब हम कर्म भाव की बात करते हैं, तो देखिए कर्म भाव में राहु और चंद्रमा बैठे हुए हैं वृश्चिक राशि में, और जो है राहु भी यहाँ पे नीच के हैं और चंद्रमा भी नीच के हैं। लेकिन क्या हो रहा है कि चंद्रमा जो है वृषभ पे जो है चंद्रमा जो है वृषभ पे उच्च के होते हैं और राहु भी उच्च के होते हैं, और वृषभ राशि के स्वामी शुक्र यहाँ देखिए यहाँ पे उच्च के बैठे हुए हैं, तो इन दोनों इन शुक्र के कारण ये दोनों का नीच भंग राजयोग हो जा रहा है। कर्म भाव में चंद्रमा राहु का नीच भंग राजयोग होना, तो इसलिए काम ये जो है इनका कर्म काफी अच्छा हो जाएगा, क्योंकि कर्म भाव में नीच भंग राजयोग बन रहा है। और साथ साथ शनि की दृष्टि हालांकि मंगल के घर में पड़ रही है, तो शनि के कारण कुछ कार्य में प्रॉब्लम भी आएगी, और केतु की भी दृष्टि पड़ रही है तो केतु भी ठीक करेंगे। तो ये तो कर्म भाव की बात हुई। अब हम बात करते हैं इनके लाभ भाव की। तो देखिए लाभ भाव में क्या है कि यहाँ पे धनु राशि है और धनु राशि के स्वामी गुरु यहाँ पे जो रिसर्च में बैठे हुए हैं जो अष्टम भाव में, तो ये रिसर्च एनालिसिस से इनको लाभ भी प्राप्त होगा। और अब हम बात करते हैं इनके जो है व्यय भाव की। तो देखिए साथ साथ में देखिए यहाँ पे मंगल की भी दृष्टि पड़ रही है, तो मंगल की दृष्टि पड़ रही है तो वो भी इनको लाभ कराएगी, मंगल की दृष्टि के कारण लाभ करेगी। अब हम इनकी बात करते हैं व्यय भाव की, विदेश भाव की। उसके स्वामी शनि है, जो कि इनके व्यक्तित्व से व्यय भी अच्छा होगा व्यक्तित्व के कारण, और इनको जो है इनको खर्च विदेश यात्रा भी होगी। और साथ साथ मंगल की जो दृष्टि पड़ रही है, मंगल की उच्च दृष्टि पड़ रही है, तो मंगल भी इनके भाव को काफ़ी अच्छा करेंगे। और गुरु की पांचवी दृष्टि पड़ रही है तो गुरु भी काफ़ी अच्छा करेंगे। और केतु की जो दृष्टि पड़ रही है तो केतु का भी प्रभाव रहेगा। तो गुरु, गुरु की जो दृष्टि ये काफ़ी अच्छी करेगी, मंगल की काफ़ी अच्छी करेगी, उसके स्वामी व्यक्तित्व में है तो व्यक्तित्व से ये सारी चीज़ें होंगी। तो ये तो बारह भावों में जो है ग्रहों के प्रभाव थे। मैं कुछ अच्छे जो ग्रहों की की पोजीशन है, ग्रहों की दृष्टि है, उसके बारे में बता रहा हूँ। तो देखिए इसमें शनि का अपने ही घर में बैठना, लग्नेश का अपने ही घर में बैठना, इस कुंडली में शनि इनको काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। शनि इनके व्यक्तित्व को बना रहे हैं और फिल्म क्षेत्र में शनि इनके लिए काफ़ी पॉजिटिव है। दूसरी बात, हम शुक्र ग्रह की बात करें तो शुक्र ग्रह यहाँ पे उच्च के बैठे हुए हैं, तो धन और कुटुंब परिवार के लिए शुक्र ये काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। साथ साथ गुरु घर की जो है मीन राशि में अपने घर में दृष्टि पड़ रही है तो वो भी इस भाव को काफ़ी स्ट्रांग कर रहे हैं। और सूर्य बैठे हैं तो वो भी अच्छा ही है, सूर्य शुक्र और को गुरु और शुक्र दोनों का जो है सपोर्ट मिल रहा है। अब बात करते हैं केतु की, तो केतु यहाँ नीच भंग राजयोग हो गया शुक्र के कारण, तो ये भी सुख सुविधा भूमि वाहन मकान के लिए काफ़ी अच्छा, और राहु और चंद्रमा का भी कर्म के लिए भी शुक्र के कारण जो है नीच भंग बन रहा है, तो ये भी जो है काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। तो और इसमें जो है एक चीज़ और है कि मंगल की जो है जो दृष्टि पड़ रही है, तो मंगल की दृष्टि भी इनके विदेश भाव व्यय भाव के लिए काफ़ी अच्छा करेगी, क्योंकि उच्च दृष्टि पड़ रही है। तो ये तो इनकी कुंडली में ये खास योग थे जो कि ग्रह इनको प्रभावित कर रहे हैं। तो ये था Alia Bhatt जी की कुंडली। दोस्तों आप अपनी भी कुंडली का एनालिसिस करना चाहते हैं तो मुझे डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस सेंड करें, और मेरा जो है मेरे कॉन्टैक्ट नंबर दिया है उससे मेरे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो पहुंच सके। और ज्योतिष सीखने के लिए आप यदि जितने अधिक ज्योतिष की लोगों की कुंडला देख की कुंडली देखेंगे उतना अधिक आपको इस चीज़ का नॉलेज होगा। धन्यवाद।